एकता बने रहनी चाहिए, सो एकता बनी हुई है।
जैसे ही वो वीडियो देखा हम यहाँ पहुँच गए। उनको अभी पता लगने वाला है, अभी सुबह तक उनको पता लग जाएगा।
ना?
और दीप सिद्धू के बारे में पूरे किसान संगठनों ने ये कह दिया था ये बंदा BJP का है। BJP के लोगों को खड़ा करके पुलिस का डर दिखा के वहाँ लोगों को परेशान किया गया। अब हमने मन बना लिया, हम यहीं रुकेंगे और जो एक एक आँसू का बदला इनके लाखों आँसू बहाएँगे। अगर विधायक जो नंद किशोर है कोई, हम उसके घर में घुस के मारेंगे।
वो GODI MEDIA है।
GHAZIPUR बॉर्डर की तस्वीरें दिखा रहा हूँ। लोग अभी भी जग रहे हैं और पूरी रात रत जगह हुई है, पूरी रात रत जगह हुई है और आप कल्पना नहीं कर सकते, बैकफायर कर गया। मीडिया दिखाने आई थी कि कैसे तंबू उखड़ेगा, कैसे पुलिस डंडे चलाएगी, लेकिन टिकैत साहब के एक आँसू ने इस देश को जगा दिया है। आ, आ, तैयारी तो थी निपटाने की, लेकिन मीडिया तो काम कर गया आप लोग के लिए।
काम क्यों कर गया?
उसने टिकैत साहब को दिखा दिया कमजोर, देश आपके साथ खड़ा हो गया।
नहीं, वो तो दे, देख, देखने देखने का नज़रिया होता है ना सर, वो तो नज़रिए की बात होती है।
हाँ। नुकसान कर दिया मीडिया।
किसी के लिए आँसू जो है मज़ा होता है, किसी के लिए सज़ा हो सकती है इमोशनली।
इसका मतलब ये नहीं को कमजोर हुआ है।
जी ठीक है, तो वो एक एक जो है ना बुलबुला था, किसी के लिए फूट गया और किसी के लिए जो है वो, वो जागृति का काम।
पुलिस सब प्रशासन का जो रवैया था उस पर क्या कहेंगे? रात सात आठ बजे तक तो जो था,
सर देखिए, कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा रही है उसके अंदर में, ठीक है। मुद्दा जो है ये है कि एकता बने रहनी चाहिए, सो एकता बनी हुई है। मीडिया
BJP के कुछ लोग आए थे वहाँ हुटिंग कर रहे थे, मैं भी देख रहा था।
वो सुनने में आया कि आए थे, वो करते रहे, ये पॉलिटिकल एजेंडा तो चलता रहता है, पॉलिटिकल एजेंडा चलता रहता है।
उन्होंने ही नुकसान करा है सरकार का नुकसान उन्होंने ही करा है।
सरकार का नुकसान करा है तो देखिए लोग जमीन पर सो रहे हैं, शीतलहर है और सब जमीन पर सो रहे हैं। लोगों का आने का तांता लगा हुआ है, लोगों को तंबुओं में भेजा जा रहा है। ये वो तमाम लोग हैं जो अंतिम समय तक डटे रहे, घबराए नहीं, गए नहीं, हिले नहीं और अपनी ताकत का इन्होंने दिखाया। आज आप SOCIAL MEDIA जाके देखिए, पूरा देश जो है वो जग रहा है और लोग पल पल की खबर रख रहे हैं कि आखिर GHAZIPUR बॉर्डर पर हो क्या रहा है। अ, सब कुछ बदल सा गया था, लग रहा था लोगों की खताएं, बैकफायर कर गया मीडिया का। वो, वो अ, मीडिया तो आई थी आप लोग को मारते पीटते हुए दिखाने, लेकिन आज तो काम कर गया मीडिया का भी। अब आया
बिल्कुल देखो, बहुत सही समय पे आए और लोगों को जो एक जोरदार मैसेज किया और इससे पूरी मूवमेंट को चेंज हो गया।
नहीं, मैसेज तो वो देना चाहते थे कि किसान डर गए हैं, रो रहे हैं, भाग रहे हैं, लेकिन उसी से आप लोग जिसने बिगाड़ा था खेल उसी की वजह से बन गया।
देखो हम राजस्थान से चले थे, जैसे ही वो वीडियो देखा हम यहाँ पहुँच गए, छः घंटे में हम यहाँ पहुँच गए।
हम्म। वो रोने वाला वीडियो देखा आपने,
बिल्कुल बिल्कुल वो देख के और यहीं बिल्कुल
लेकिन मीडिया वाले मजाक उड़ा रहे थे, सारे चैनल वाले उस
उनको अभी पता लगने वाला है, अभी सुबह तक उनको पता लग जाएगा।
सोचिए कल पुलिस के प्रोटेक्शन में रिपोर्टर्स, वो रिपोर्टर जो सात दिनों तक गायब थे, वो पुलिस के प्रोटेक्शन में कल रिपोर्टिंग हो रही थी। शाम आठ बजे का आप नज़ारा देखते तो दहलाने वाला था।
शंभू
मुट्ठी भर गुंडे थे जो नारेबाजी कर रहे थे किसानों के खिलाफ, न स्थानीय विधायक गुंडे गाली गलौज कर रहे थे।
उसके बाद भी इसी मंच पर राकेश टिकैत ने अपना डंडा झंडा गाड़ा, कहा कि हम नहीं लौटेंगे। उनको डर था कि कहीं किसानों को मारा पीटा ना जाए, जैसा हुआ है। शाहीन बाग के आंदोलन में मारा गया, जेएनयू में लोगों को मारा गया, और वो प्राइवेट लोग थे जो मार रहे थे पुलिस के वेश में। 26 जनवरी को भी वही हुआ था। कुछ लोग ऐसे थे जो लाल किला पर जिनकी सीधे एग्जिट थी। तो रोज रोज एक ही तरह की कॉन्स्पिरेसी नहीं चलती है, कुछ नया करना पड़ता है, हैं?
नया सोचना पड़ेगा, बड़ा सोचना पड़ेगा।
कुछ नया है।
देखो जो मोदी जी सोच रहे हैं, किसान पहले सोच रहे हैं।
हम्म।
हमने वो पहली बातें कह दी थी भी ऐसा ऐसा होने वाला है। और दीप सिद्धू के बारे में पूरे किसान संगठनों ने ये कह दिया था ये बंदा BJP का है और उसी के लिए काम कर रहा है, और वही बात हो गई। और एडवांस में सोचते हैं, यही ध्यान था भी सरकार ऐसे करेगी। धौरूहेड़ा बॉर्डर पे भी कुछ लोगों को, BJP के लोगों को खड़ा करके पुलिस का डर दिखा के वहाँ लोगों को परेशान किया गया, और वही फार्मूला यहाँ हम राजस्थान से।
कहाँ से चल के आ गए आप लोग? अभी कितने बजे चले थे?
हाँ अभी हम हम जैसी वीडियो देखी उस समय चले थे,
हैं आप लोग भी?
हम गंगानगर से हैं।
गंगानगर से आप लोग आ गए GHAZIPUR बॉर्डर?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
रास्ते में जा रहे थे बस।
कितने लोग?
हम पांच लोग हैं, ये भी गंगानगर से
हम पाँच लोग आए हैं जी। ये हमारे वो भी गंगानगर से हैं।
गंगानगर से। इकट्ठे ही आए हैं हम, साथ में आए।
एक ही गाड़ी पर आए हैं।
क्या लग रहा था कि मतलब सब कुछ खत्म हो गया है?
नहीं खत, ऐसी खत्म नहीं, बस जाना चाहिए, हम यही
नहीं, हमारे दिल में
लेकिन अपील
है बस।
उम्मीद थी कि सब कुछ कवर अप हो जाएगा।
अपील ऐसी थी टिकैत साहब की, उनकी अपील को हम ठुकरा नहीं सकते थे।
और हमें लगा ये किसानी की लास्ट लड़ाई है, और ये किसानी की लड़ाई नहीं है, ये एक बहुत बड़ी जो सदियों से चली आ रही है लड़ाई, उस जो आज लड़ाई वहाँ पहुँच गई, जो मनुवाद के खिलाफ लड़ाई है, वो भी आज यही है। ये कोई और लड़ाई नहीं है, जो संत कबीर जी की लड़ाई थी वो भी आज यही लड़ाई है।
ये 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 लगता है आपको, ये जो आपने मनुवाद शब्द कहा, मैं जानता हूँ वो कौन लोग हैं जो आप लोग को गाली गलौज करते हैं। मैं उनका कल छः पत्रकारों पर एफआईआर दर्ज किन लोगों ने कराया, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन कौन लोग डालते हैं, वो एक ही तरह के लोग हैं मनुवादी जिसको कह रहे हैं। क्या आप लोग S C S T O B C minority में मैसेज भेजने में कामयाब होंगे?
बिल्कुल होंगे, क्यों नहीं होंगे। और रास्ता ही क्या है, जो एस सी एस टी और ओबीसी को, माइनॉरिटी को जो यहाँ से जितना बड़ा मैसेज जा रहा है, इसी से सरकार करवाई हुई है। खाली ये किसान, सभी किसान हैं,
तो देखिए, चौधरी चरण अजीत सिंह ने, जयंत चौधरी ने, चंद्रशेखर रावण ने, तमाम लोगों ने जो बहुजन समाज के लोग हैं, उन्होंने SOCIAL MEDIA पर रात भर लोग सोए नहीं हैं। यहाँ तो इंटरनेट नहीं है, यहाँ जैमर लगा हुआ है, लेकिन सोशल में आप यकीन नहीं मानेंगे, लाखों करोड़ों लोग आज अपने घर में जगे हुए हैं। वो लगातार निगाह बनाए हुए थे कि सरकार आखिर करती क्या है। बैकफुट पर है सरकार। और मैं सच मानिए, मैं मैं खुद गवाह हूँ, मीडिया यहाँ आई थी शाम पाँच बजे से AAJTAK जैसे तमाम चैनलों पर खबर चल रहा था कि बम्बू तंबू उखड़ गया, किसान को भागना पड़ेगा, किसान नेता रो रहे हैं। अमीश देवगन ने तो एक ट्वीट किया कि देखिए जो कल तक बक्कल ढूंढ रहे थे वो आज आंसू बहा रहे हैं। सोचिए, रोए तो संसद में योगी जी भी थे, लेकिन जिस तरह से अपमान किया गया, जिस तरह से उनको नीचे दिखाया गया मीडिया के द्वारा, उसी उसी ने देश के लोगों को जोड़ दिया है। तो तो अब आप लोग फिर क्या आप तो रुक, रुकेंगे, लौटेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल रुकेंगे। पहले तो हो सकता था हम दो दो दिन वापस गांव जाते या कहीं और जाते, लेकिन अब हमने मन बना लिया, हम यहीं रुकेंगे। और जो एक एक आंसू का बदला इनके लाखों आंसू बहाएंगे, ये हम कसम खा के आए थे। और हमारे लीडर का एक आंसू बैठा बहा है ना, लाखों आंसू इनके बहा देंगे। और जो सत्ता की इनकी कुर्सी है ना, उसको उखाड़ फेंक के कसम खाएंगे कि हमारा अगला जो प्रधानमंत्री होगा हम अपना किसान परिवार से बना के जाएंगे और इनकी जो फट्टी में आखिरी किल लगा के जाएंगे। और जो BJP के लोग यहाँ धरने पर आकर लोगों को परेशान करते हैं, हम उनके घर में घुस के, कह रहा हूँ मैं, यहाँ का विधायक जो नंद किशोर है कोई, हम उसके घर में घुस के मारेंगे, ये नोट कर लो आप।
नहीं नहीं, ये ये हिंसा नहीं होनी चाहिए।
हिंसा नहीं होगी, जो हम पे हिंसा करेंगे तो क्या करेंगे?
हाँ? हम्म, तो ये देखिए लोग गुस्से में हैं और तमाम क्या चला, एकाएक उम्मीद थी आप लोग की एक एकाएक जन सैलाब आ जाएगा आप लोग के समर्थन में?
ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ।
हम्म, वहां से भी आने नहीं दे रहा है ना?
ਉਹ ਡਕੈਤ ਸਾਹਿਬ ਜੋ नहीं आने नहीं दे रहे, हम गांव के बीच बीच चलते चलते तीन चार घंटे लग गए, एक धुंध भी ज़्यादा थी।
आप लोग Singhu BORDER से चल के आए सब लोग ना?
जी बिल्कुल।
नहीं भैया, हम जहाँ से
हाँ?
यहाँ ही हम हम
जी चार पाँच आदमी और।
ਅਸੀਂ आए हैं। हम पाँच छः।
क्या लगा, कैसे आप लोगों ने, इंटरनेट तो था नहीं, कैसे पता चला कि यहाँ हालात बहुत खराब हो गए हैं?
नहीं, वीडियो देखी थी, डकैत साहब रो रहे हैं ना, जहाँ कह रहे हैं मेरे को गोली मार दो, वो वीडियो देखी थी, वो वीडियो देखी देखी नहीं गई हम।
आपको अंदाजा है पूरा यूपी, पूरा HARYANA, पूरा PUNJAB आ रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल, हमने आप पेज पे बहुत बहुत वीडियो देखी है, बहुत वीडियो डाली है, पूरा पूरा हिला दिया है, एक मोर्चे को दोबारा जान पा दी है।
आपको पता है ये तमाम टीवी अखबार वाले लोग कह रहे थे कि आ, पुलिस की निगरानी में रिपोर्टिंग कर रहे थे और इन, इंडिया टीवी का जो मालिक है रजत शर्मा, वो कह रहा था कि किसान माफी मांगे,
वो GODI MEDIA है, वो गोदी की बात करेंगे।
लेकिन कल तो GODI MEDIA वाला फायदा कर गया ना, वो वीडियो दिखाता है, वो आई तो थी
बिल्कुल बिल्कुल, GODI MEDIA का धन्यवाद, उसने किया तो इसको नेगेटिव करने के लिए से किया था, लेकिन वो पॉजिटिव हो गया।
हाँ हाँ हाँ
वो अ, परमात्मा की जो रजा है ना, वो ऐसी होती है। देखो कैसे घुमा दिया ना चक्री।
हम्म। या Singhu BORDER पर भी बहुत सख्ती थी,
Singhu BORDER पे तो संगत बहुत है ना, इकट्ठ बहुत ज़्यादा है वहाँ पे।
वहाँ पे
वहां भी, वहां भी लेकिन बाहर नहीं आने दे रहे ना अभी तो बहुत है?
आए थे आए थे RSS के।
नहीं नहीं, वहाँ पे कोई आ ही नहीं सकता, वहाँ पे कोई परिंदा भी नहीं पर मार सकता।
अब तो स्थिति बिल्कुल नॉर्मल है।
और बोलो।
नहीं, परिंदा पर नहीं मार सकता, लेकिन पुलिस वाले भी तो आप लोग को निकलने नहीं दे रहे, वहां सड़कें खोद दी गई हैं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पे स्टेबल ऐसा।
वो जो स्टेज के आगे हैं उसके उस पर पुलिस लगी है, पीछे कोई नहीं है। वैसे वैसे नॉर्मल है जैसे पहले थे।
कितनी संख्या है अभी भी आप लोग के वहाँ?
लाखों लोग हैं, वो तो बहुत है, तीस किलोमीटर पीछे तक है।
तो देखिए मीडिया किस की तरह देख रहा था कि कमजोर कड़ी कहाँ है। GHAZIPUR में वो तमाम पत्रकार यहाँ आए थे कि मीडिया कैसे पुलिस डंडा चलाएगी, कैसे BJP के गुंडे इनको मारेंगे। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मेरे पास वीडियो है, किस तरह से दर्जन भर लोग नारेबाजी कर रहे थे, मीडिया वाले वो भी बैन लगा के उनका उनकी बात दिखा रहे थे और देश को ऐसे बताया जा रहा था जैसे किसान भाग गए हैं, डरपोक हैं, रोने लगे हैं। और कुछ चंद मुट्ठी भर लोग थे वो गाली गलौज कर रहे थे, वो कह रहे थे कि ये लोग रो-, सड़क रोके हुए हैं, ये लोग हमें तकलीफ दे रहे हैं। मीडिया ने दरअसल कोशिश की थी कि इनको नीचा दिखाया जाए, इनके आंदोलन को खत्म होते हुए दिखाया जाए, लेकिन वो बैकफायर कर गया और उनके रोने की जो आवाज़ थे, आंसू थे, वो पूरे देश को पहुंच गया। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहा हूं और लोग Singhu BORDER से चल के आए हैं, बात कर रहे हैं और चीज़ें बदल गई है। सरकार बैकफुट पर है क्योंकि एक बार फिर से, अ, जिस तरह से कॉन्स्पिरेसी करके, प्लानिंग करके पूरे आंदोलन को डिमोलिश किया गया, जिस तरह से ए, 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 लाल किला के बहाने पूरे आंदोलन को बदनाम किया गया, उसी तरह से आज मीडिया ने फिर बदनाम कोशिश करने की कोशिश की, लेकिन वो किसानों के हित में हो गया। और अब देश ने राकेश टिकैत के आंसू के आंसू को से की वजह से जोड़ दिया है। मीडिया लगातार सात बजे से लेके और रात के बारह बजे तक राकेश टिकैत के आंसू का मजाक उड़ाती रही, उनको कमजोर, डरपोक, भगौड़ा घोषित करती रही। नतीजा ये हुआ कि वो तमाम लोग जो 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 इस आंदोलन से नहीं जुड़ रहे थे वो भी जुड़ गए हैं। और खबर यह है कि PUNJAB से, HARYANA से, यूपी से हजारों लाखों की संख्या में लोगों ने दिल्ली कूच करना शुरू कर दिया और वो रात के दो बजे से ही कूच कर रहे हैं। उसके बाद तमाम बड़े नेताओं के ट्वीट्स आ रहे हैं। आज पार्लियामेंट का सेशन स्टार्ट हो रहा है। लगभग तमाम विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति के स्पीच को बायकॉट करने का ऐलान किया है। देखते हैं क्या है, लेकिन कुछ रिपोर्टर्स की ट्वीट बता दूं आपको। अशोक सरदाना, माफ़ कीजिएगा, रोहित सरदाना ने AAJTAK पर शो चलाया कि तंबू खर गया। रजत शर्मा ने रजत शर्मा ने कहा कि किसान माफ़ी मांगे। तो जो सो कॉल्ड मीडिया है वो कल पुलिस के प्रोटेक्शन में रिपोर्टिंग कर रही थी और वो उनको शर्मसार होना चाहिए, क्योंकि लाल किला पर भी उनका कैमरा पहले से मौजूद था, लाल किला पर भी टेलीविज़न अखबार का कैमरा पहले से मौजूद था, जेएनयू में भी पहले से मौजूद था। तो ये सारी कॉन्स्पिरेसी होती है। भीमा कोरेगांव याद होगा, तो बारी बारी से लोगों को टारगेट किया जाता है, मारा जाता है और मीडिया की उसमें बड़ी भूमिका होती है। उसको पता होता है कि कहाँ, सोचिए जो मीडिया कवर नहीं कर रही थी किसान आंदोलन को, उसको कैसे पता था कि आईटीओ पर ही दंगा होगा और लाल किला पर ही दंगा होगा। तो सवाल तो खड़े होते हैं। वैसे तमाम लोग की एक समझ बढ़ी है, उनको लगता है कि मीडिया की जो भूमिका है वो सरकार के साथ है और वो बहुत ही संदिग्ध है। SHAMBHU Kumar Singh, GHAZIPUR border, Delhi. National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।